हमारी इस दुनिया में आए दिन कोई ना कोई नया फिनोमेना क्रियेट होता रहता है अब जो लोग ट्रेवलिंग के शोकीन होते हैं और उनके पास रिसोर्सिस भी होते हैं तो ऐसे लोग तो फोरण से इस फिनोमेना को देखने के लिए निकल पड़ते हैं लेकिन कुछ ऐसे भी लोग होते हैं जिनने ट्रेवलिंग का तो शोक होता है लेकिन उनके पास रिसोर्सिस नहीं होते या फिर ये लोग तो सम एक्स्टेंट लेजी होते हैं अपना कमफर्ट जोन छोड़ने को तयार नहीं होते हमारी आज की ये वीडियो दोनों ही तरह के लोगों के लिए बनाई गई है आज की वीडियो में आपको इस दुनिया में होने वाले चंद अजीब औ गरीब फिनॉमिनास के बारे में बताऊंगा जो के लेटली रिपोर्ट किये गए हैं ये वीडियो देखने के बाद अगर मूड बना और पैसे हुए तो निकल जाना इन नैचरल फिनॉमिनास को अपनी आँखों से देखने वरना ये वीडियो तो है ही इसे दुबारा से देख लेना तो आये शुरू करते हैं आज की ये बहुत इंटरस्टिंग वीडियो लेकिन उससे पहले चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर लें और साथ बने हुए बेल के आइकन को लाजमन प्रेस कर दें इस मेजमराइजिंग वीडियो को देखिए जिसमें आप एक इंतहाई अजीब औ गरीब किसम का फिनॉमिना देख रही है अब ये कोई नैचरल क्रियेटिविटी है या फिर मैन मेड आर्किटेक्ट सामने देखने के उपर साफ नजरी आता है कि पानी एक बहुत बड़ी मिकदार में एक होल है और उसके अंदर गिरता चला जा रहा है सवाल ये पैदा होता है कि ये होल है क्या तो दोस्तों ये होल है एक स्पिलवे ये एक इंतहाई different किसम का स्पिल्वे है जिसे एक डैम के उपर बनाया गया है इस बात में कोई शक नहीं किब्रीसा स्पिल्वे डिजाइन के हिसाब से दीगर स्पिल्वे से बेहद different है स्पिल्वे का काम आप जानते हैं कि जब डैम के अंदर पानी एक खास मिकदार से उपर चला जाता है बढ़ जाता है तो फिर इन स्पिल्वे को घोल दिया जाता है ताकि पानी का लेवल नीचे चला जाए या नॉर्मल हो जाए इसका फाइदा ये होता है कि पानी का प्रेशर जादा नहीं भड़ता जिसकी वज़ा से डैम की मजबूती को कोई खत्रा लाहक नहीं होता अगर ये स्पिल्वेज ना हो तो यकीन कीजिए कि बहुत सारे डैम्स खुद बाखुद पानी के प्रेशर की वज़ा से तूट जाएं ये खास किसम का स्पिल्वेज जो आपकी स्क्रीन के उपर है ये बरीसा लेक के उपर बनाया गया है इस पिल्वेज की दो साइड्स है एक वो है जो आपके सामने है और दूसरा डैम्स के नीचे मौजूद है ये दोनों एंड्स एक बहुत बड़े पाईप के धुरू आपस में कुनेक्ट होते हैं उपर वाले एंड्स से एक्स्ट्रा पानी पाईप के अंदर दाखिल होता है और दूसरे एंड्स से यानि के बाटम वाले एंड्स से बाहर निकल जाता है क्यों दोस्तो क्या ख्याल है न काफी मेजमराइजिंग किसम की वीडियो काफी अजीब औ गरीब किसम का फिनॉमिना मेरे ख्याल में तो है लेकिन आप लोग क्या कहते हैं मुझे अपना जवाब कमेंट सेक्शन में जरूर बताईएगा नमबर टू पर है पाइप लाइन ब्लास्टिंग जो फोटेज आपके सामने है उसको देखकर आप मेंसे जादातर लोगों को ट्रैमर मुवी सीरीज याद आ गई होगी इन मुवीज में इस किसम के बेशुमार सीन्स थे जो के काफी जादा धरा देने वाले थे वेल वो तो मुवी थी लेकिन यहाँ पर जो आप फिनोमेना देख रहे हैं उसे कहते हैं पाइप लाइन ब्लास्टिंग और ये कंस्ट्रक्शन वर्क के अंदर काफी जादा नॉर्मल चीज है पाइप लाइन ब्लास्टिंग का मेकनिजम उन जगों के उपर इस्तमाल किया जाता है जहां पर जमीन काफी जादा सखत होती है इतनी सखत कि उसकी खुदाई मशीन्स से भी पॉसिबल नहीं होती ये ब्लास्टिंग उस जमीन को तोड़ती है ताके वो टुकड़े टुकड़े होकर नर्म हो जाए और उसकी खुदाई काफी जादा असान हो जाए जो शक्स ट्रैवलिंग का शुकीन है गूमने फिरने का शुकीन है उसे वाटर फॉल्स भी लाज़मन पसंद होंगी वाटर फॉल्स को तो ट्रैवलर्स की कमजोरी कहा जाता है इस बात का अंदाजा आपको कैनेडा की मशूरे जमाना नियागरा फॉल्स देती है हर साल पूरी दुनिया से लाखों सया समर्स में विंटर्स में कैनेडा का रुख करते हैं सिर्फ और सिर्फ इस एक वाटर फॉल्स को देखने के लिए चाइना में एक इमारत के अंदर एक खास किसम की वाटर फॉल्स बनाई गई है जिसकी उनचाई है 121 मीटर्स ये वाटर फॉल्स इस वक्त पूरी दुनिया में काफी ज़दा फेमस हो चुकी है ये वाटर फॉल्स दिखने में जितनी ज़दा खुबसूरत है उतनी ही ज़दा ये एकस्पेंसिव भी है अब चुकर ये मैनमेड वाटरफॉल है लहाज़ा ये एक बिजली के मेकनिजम के उपर चलती है इस वाटरफॉल में पानी को नीचे बॉटम से 121 फुट की उंचाई पर लेकर जाने के लिए काफी ज़ादा बिजली सर्फ होती है ये वाटरफॉल एक घंटे में 800 यौन की बिजली खा जाती है अब आप 800 यौन की अपनी लोकल करनसी में कनवर्जिन खुद कर लें आपको पता चल जाएगा कि ये वाटरफॉल किस कदर एक्सपेंसिव है आप मेंसे अक्सर लोग बारिश में भीगे होंगे अक्सर लोगों के साथ ऐसा भी हुआ होगा कि शहर के एक कोने में उन्हें बारिश मिली तो दूसरे कोने में बिलकुल खुशकी अब अगर ये दूसरा फिनोमिना आपके साथ हुआ है तो डेफिनिटली आपने मिस कर दिया है बारिश का कोना येस एज ओफ रेन बारिश का किनारा ये एज ओफ रेन एक्जिस्ट करता है और ये ढूंडने से आपको मिल भी सकता है अगर आप इस एज पे खड़े हो तो आपको खुशकी अपने पैरों के नीचे और बारिश बिलकुल सामने होती हुई नजर आएगी लेकिन ये नजरा पाने के लिए आपकी लग कभी आपके साथ होना बेहत जरूरी है एज ओफ रेन ढूंडने के लिए तीन बड़ी कड़ी शर्ते हैं एक तो बारिश बहुत जदा तेज हो रही हो दूसरी ये के बारिश के दोरान तेज हवा बिलकुल ना चले और तीसरी ये के जहां पर एज ओफ रेन बने बारिश का किनारा बने आप वहां पर मौझूद हो अब अगर आप लगी हैं और आपने ये तीनो चेक बॉक्से टिक कर लिए हैं तो फिर बारिश का किनारा आपके सामने उस तरह से आ जाएगा जिस तरह इस वक्त आप अपनी वीडियो में देख रही हैं हेल स्टॉम के साथ भी सेम यही फिनोमिना क्रियेट हो जाता है वीडियो में आप देख सकते हैं कि एक शक्स को हेल स्टॉम के अंदर एज ओफ हेल स्टॉम मिल जाता है ये शक्स जहां पर खड़ा है वहां पर बिलकुल किसी भी किसम की यालाबारी हेल स्टॉम नहीं है वहां बिलकुल सूखा है बिलकुल खुशक जगा है लेकिन इसी शक्स से कुछ कदम दूर आपको जमीन, एल स्टॉम या याला बारी की वज़ा से मुकम्मल तोर पर सफेद नजर आती है नमबर सिक्स पर है पेपर सकल्प्चर्ज सकल्प्चर्ज या मूर्थियां आप सबने देखी होंगी लेकिन हैं मुशूर के कागज के बने हुए सकल्प्चर्ज या कागज की बनी हुई मूर्थियां ये शायद ही आपने पहले कभी देखी हो इंटरनेट के उपर इन मूर्तियों की काफी ज़ादा वीडियोस तो मौजूद हैं लेकिन लोगों को कभी भी समझ नहीं आया कि ये मूर्तियां आखर में बनी कैसे हैं ज़्यादातर लोग यही समझते थे के ये तमाम मूर्तियां किसी ऐसे ऐलिमेंट की बनी हुई है या किसी ऐसे माटीरियल की बनी हुई है कि जिसको स्ट्रेच किया जा सकता है और जब इस material को de-stretch किया जाता है, stretch back किया जाता है, तो ये मूर्ती की original position में आ जाता है वेल दोस्तों वो material जिससे ये तमाम अजीब औ गरीब किसम की मूर्तियां बनी हुई हैं वो है कागस मुख्तलिफ कागसों को मुख्तलिफ sizes में काटा जाता है, उन्हें glue से चिपकाया जाता है कागस की इन मूर्तियों को बनाने वाले artist में सबसे ज़्यादा मशूर है फिलिक्स सेंपर फिलिक्स न मशूर रैपर Notorious B की इसी तरह की एक कागस की मूर्ति बनाई थी और वो पूरी दुनिया में काफी ज़्यादा मशूर हुई थी अब कागस की ये बनी हुई मूर्तियां जब नॉर्मल पोजिशन में होती है तो फिर उनको देखने का अपना एक अलग सा मज़ा तो है लेकिन जब आप इस मूर्ति को स्ट्रेच करते हैं इसके साथ खेलते हैं तो फिर उस वक्त आपको एक बड़ा ही डिफरेंट किसम का मज़ा आता है अगर मैं गलत नहीं हूँ तो इस स्ट्रेचिंग और इस खेलने को सिर्फ अगर आप अपनी आँखों से देख रहे हैं तो इससे भी आपकी आँखों को एक बड़ी अलग किसम की कमफर्ट मिलती है और इसी के साथ दोस्तो हमारी आज की ये वीडियो यहां पर होती है दी एंड आज की वीडियो में मैंने आपको दुनिया भर से जो अजीब औ गरीब फिनॉमिना दिखाए उनमें कौन सा फिनॉमिना आपको सबसे जादा पसंद आया सबसे जादा अजीब औ गरीब लगा और किस फिनॉमिना को देखने के लिए आप अपने पैसे भी खर्च करने को तयार हैं मुझे अपनी चॉइस कमेंट सेक्शन में जरूर बताईएगा इस वीडियो का फीड़बेक देना मत बूलिएगा मुझे आपके फीड़बेक का इंतजार रहेगा मुझे इसी इंटरस्टिंग और फुल अफ नॉलिज वीडियो देखने के लिए स्टुडियो वन चैनल को सबस्क्राइब करना मत भूलिएगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में